हेलो फ्रेंड्स, तो आज का ये वीडियो एक डिमांडिंग वीडियो। तो मेरे पास एक भाई ने कमेंट किया था, उन्होंने मुझसे बोला था कि सर आप एंटीबायोटिक टैबलेट्स के बारे में बताइए और मेडिसिन के बारे में बताइए। तो मैंने इस पर हालांकि एक पार्ट तो बना रखा है, लेकिन उसमें सारी एंटीबायोटिक्स नहीं थी। तो चलिए आज का अपना वीडियो पूरा इसमें कवर करते हैं और मैंने इसमें और नई एंटीबायोटिक ऐड की है। तो चलिए आज का अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें समझना होगा कि एक्चुअल में एंटीबायोटिक होती क्या है। तो यहाँ पे आपको नाम से ही समझ में आ रहा होगा, एंटीबायोटिक, एंटी मीन्स किसी भी चीज़ के अगेंस्ट काम करना, बायोटिक मतलब जो लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, जो कि छोटे मोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, वो हमारी बॉडी में किसी भी तरह से ग्रोथ कर जाते हैं, तो उनको ट्रीट करने के लिए एंटीबायोटिक मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। तो ये जो मेडिसिन है जो कि एक तरह की बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट करने वाली मेडिसिन होती हैं, जो कि हमारी बॉडी में बैक्टीरिया ग्रोथ कर जाते हैं, उसको ट्रीट करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती हैं। और ये जितनी भी एंटीबायोटिक टैबलेट आती हैं, ये आपके किसी भी प्रकार के वायरल इन्फेक्शन में यूज़ नहीं की जाती है। वायरल इन्फेक्शन जैसे कि आपको फ्लू है, आपको कोल्ड है, उस कंडीशन में किसी भी प्रकार की एंटीबायोटिक जो मैंने आपको बताई है उसमें ये नहीं यूज़ की जाती है। तो जो सबसे पहली एंटीबायोटिक है वो हमारी एजिथ्रोमाइसिन एंटीबायोटिक, जो कि आपको एल्थ्रोसिन या अलग अलग ब्रांड इसको मैन्युफैक्चर करती है, तो उसमें ये आपको मिल जाती है। तो ये भी टैबलेट है जो कि अलग तरह की डोज में आती है, जो कि आपको मार्केट में इजीली मिल जाती है। ये आपको ढाई सौ एम जी में आती है, ये आपको पाँच सौ में भी आती है, जो कि आपकी एक तरह की एक बेस्ट एंटीबायोटिक की कैटेगरी में रखी गई है, जो कि आपके अगर नाक में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो रहा है तो उसमें इसका यूज़ किया जाता है। अगर आपके गले में इन्फेक्शन है तब भी इसका यूज़ किया जा सकता है, और अगर आपके कान में इन्फेक्शन है, और अगर आपकी स्किन में इन्फेक्शन है, या आपका न्यूमोनिया जैसी कंडीशन है जो कि एक लंग्स से रिलेटेड डिजीज़ है, उसमें यहाँ पे आपको इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है। तो अब नेक्स्ट टैबलेट है वो हमारी सिप्रोफ्लॉक्सासिन, जो कि एक तरह की एंटीबायोटिक ड्रग है। तो यहाँ पे ये मेडिसिन है जो कि सिप्लॉक्स के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस है, जो कि अलग तरह की डोज में आती है। ये आपको ढाई सौ एम जी में मिल जाती है, जो कि बच्चों को प्रिस्क्राइब की जाती है, और ये आपको पाँच सौ एम जी मिल जाती है, जो कि आप किसी प्रकार के बोन इन्फेक्शन में, आपको डायरिया जैसी कंडीशन में, आपके टाइफाइड में, आपके स्किन इन्फेक्शन, और अगर आपको छोटी मोटी चोट लग गई है, आपको थोड़ा सा घाव है, तो उसमें इसका यूज़ किया जा सकता है, क्योंकि ये एक तरह की एंटी बैक्टीरियल मेडिसिन है जो कि किसी प्रकार की बैक्टीरिया की ग्रोथ को ईजिली कंट्रोल कर लेती है। और ये टैबलेट है जो कि खासकर आपके माइनर इंजरीज में, आपके स्किन इन्फेक्शन में और आपके बोन इन्फेक्शन में काफ़ी ज़्यादा यूज़ की जाती है। तो अब नेक्स्ट एंटीबायोटिक है वो हमारी ओफ्लॉक्सासिन, जो कि जेनफ्लॉक्स के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस है। तो ये जो टैबलेट है ये भी अलग तरह की डोज में आती है। तो हम इसके यूज़ की अगर हम बात करें तो ये टैबलेट आपके रेस्पिरेशन इन्फेक्शन में, आपको अगर सांस लेने में तकलीफ हो रही है, आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन हो चुका है, तो उसमें इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है।
नेक्स्ट हमारा यूटीआई इन्फेक्शन। अगर आपके यूरिनरी ट्रैक्ट में या आपको पेशाब में जलन होती है या आपके उस ट्रैक्ट में आपकी किडनी में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो चुका है तो उसमें इस टैबलेट का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। और नेक्स्ट हमारा स्किन इन्फेक्शन और फिर हमारा लीवर इन्फेक्शन। अगर आपके लीवर में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया तब भी इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है। तो अब नेक्स्ट मेडिसिन है वो हमारी अमोक्सिसिलिन और पोटेशियम क्लेविनेट का कॉम्बिनेशन, जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस और काफ़ी ज़्यादा यूज़ में लाई जाती है, जो कि Moxikind सीबी 625 के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस है। तो ये टैबलेट काफ़ी सारे एमबीबीएस प्रिस्क्राइब करते हैं। तो ये जो टैबलेट है ये भी अलग तरह की डिजीज़ में यूज़ की जाती है, जैसे कि अगर आपके ब्रेन में इन्फ्लेमेशन हो रही है, आपके कान में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया या आपका कान बहता है तब भी इसका यूज़ किया जाता है। और अगर आपके लंग्स में आपके यूटीआई ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो चुका है और अगर आपको छोटी मोटी चोट लग गई या कोई भी पेशेंट है जिसका ऑपरेशन होके आया है तो उसमें जो माइनर कट लगे होते हैं तो उसको ट्रीट करने में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो अब नेक्स्ट एंटीबायोटिक है वो हमारी डॉक्सीसिलिन के नाम से, जो कि आपको अलग अलग तरह की जो ब्रांड है इसको मैन्युफैक्चर करती हैं। तो ये भी एक तरह की एंटीबायोटिक है जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ में लाई जाती है। तो ये जो एंटीबायोटिक अगर आपके चेहरे पे पिंपल्स हो गए हैं और वो जा नहीं रहे हैं तो उस कंडीशन में आप ये एंटीबायोटिक यूज़ कर सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती है। और नेक्स्ट हमारा कफ, अगर आपको थोड़ा बहुत खांसी हो चुकी है तब भी इसका यूज़ किया जा सकता है। नेक्स्ट आपका यूटीआई इन्फेक्शन, आपके अगर इस यूरिनरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन हो चुका है या आपके जो आपका रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, आपको सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो उसमें इसका यूज़ किया जा सकता है। नेक्स्ट हमारा आई इन्फेक्शन, अगर आपके आंखों में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो चुका है या आपको आंसू ज़्यादा आते हैं तो उसमें इस एंटीबायोटिक का यूज़ किया जा सकता है। नेक्स्ट हमारा सम एसटीडीज, अगर आपको क्या किसी भी पेशेंट में एसटीडी की दिक्कत है, मतलब जिसको कोई भी प्रकार की सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ है, मतलब जैसे कि होती है कुछ जैसे गोनोरिया होती है और एचआईवी द्वारा जो कॉज की जाती है तो उसमें इसका यूज़ किया जा सकता है। तो अब नेक्स्ट एंटीबायोटिक है वो हमारी सेफुरॉक्सिम के नाम से, जो कि आपको मार्केट में इजीली मिल जाती है, जिसका जो फेमस ब्रांड है वो है इसका Ceftum, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल मेडिसिन है। ये भी एक तरह की एंटीबायोटिक मेडिसिन जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज में लाई जाती है। तो ये अगर आपको निमोनिया जैसी कंडीशन है तो उसमें ये टैबलेट काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब की जाती है पेशेंट्स को। अगर आपके कान में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया, आपके गले में इन्फेक्शन है या आपके यूटीआई मतलब आपको अगर पेशाब में जलन हो रही है या आपके जो आपकी किडनी में कोई भी प्रॉब्लम है उसमें इन्फेक्शन हो चुका है तो इस टैबलेट का यूज़ किया जा सकता है। नेक्स्ट हमारा स्किन इन्फेक्शन, अगर आपके स्किन में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया है तब भी इस टैबलेट का यूज़ किया जा सकता है। तो नेक्स्ट एंटीबायोटिक है वो हमारी Clindamycin एंटीबायोटिक, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंटीबायोटिक है, जो कि मार्केट में आपको क्लिंडा टाइम 300 के नाम से इजीली मिल जाती है, जो कि मैनकाइंड कंपनी इसको मैन्युफैक्चर करती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी ब्रांड की है। तो ये जो टैबलेट है जो कि आपके निमोनिया में, आपके थ्रोट इन्फेक्शन में, आपके स्टमक इन्फेक्शन में और आपके स्किन इन्फेक्शन, अगर आपके दांतों में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया, आपके कीड़ा लग गया है तो उसमें ये टैबलेट काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब की जाती है। तो ये टैबलेट भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, जो कि एक तरह की एंटीबायोटिक कैटेगरी में रखी गई है।
तो अब नेक्स्ट एंटीबायोटिक है वो हमारी Cefpodoxime के नाम से, जो कि Gudcef 200 के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस और काफ़ी ज़्यादा यूज़ में लाई जाती है। हालांकि इसको Monocef के 200 के नाम से भी आपको मार्केट में मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी एंटीबायोटिक, उसमें भी यही सेम साल्ट आपको मिल जाता है। तो ये टैबलेट आपकी निमोनिया में काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होती है। आपके अगर यूरिनरी में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया तो उसमें इसका यूज़ लाया जाता है। अगर आपके कान में, आपके गले में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया, आपकी आंखों में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया, तब भी इस टैबलेट का काफ़ी ज़्यादा यूज़ में लाया जाता है, जो कि काफ़ी सारे एमबीबीएस डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब भी करते हैं। तो अब नेक्स्ट एंटीबायोटिक है वो हमारी Metronidazole के नाम से, जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस और काफ़ी ज़्यादा यूज़ में लाई जाती है। तो ये जो टैबलेट है ये भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, जो कि फ्लैजिल 400, फ्लैजिल 200, फ्लैजिल्स अलग अलग तरह की डोजेज में आती है, जो कि मेट्रोजिल के नाम से भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है। तो ये टैबलेट भी अगर आपकी लीवर में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया है तब भी इसका यूज़ किया जा सकता है। नेक्स्ट है वो हमारा स्टमक इन्फेक्शन। अगर आपके स्टमक में किसी प्रकार का इन्फेक्शन है तब भी इसका यूज़ किया जा सकता है। नेक्स्ट हमारा इंटेस्टाइन। अगर आपके इंटेस्टाइन में इन्फेक्शन है या आपको लूज मोशन जैसी कंडीशन, आपको पेचिस हो रही है, तो उस कंडीशन में इस टैबलेट का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जा सकता है। नेक्स्ट हमारा वजाइना इन्फेक्शन। अगर आपके वजाइना में कोई भी फीमेल है उसके वजाइना में इन्फेक्शन हो गया है तो उसमें इस टैबलेट का यूज़ किया जा सकता है। नेक्स्ट हमारा हार्ट। अगर आपके हार्ट में कोई भी माइनर इन्फेक्शन है तो उसमें इसका यूज़ काफ़ी ज़्यादा किया जाता है, जो कि काफ़ी सारे एमबीबीएस डॉक्टर्स को प्रिस्क्राइब भी करते हैं। लेकिन इसका जो मोस्टली यूज़ होता है वो आपके इंटेस्टाइन में, आपके स्टमक में, इनमें इन दोनों का यूज़ काफ़ी ज़्यादा किया जा सकता है। तो नेक्स्ट एंटीबायोटिक है वो हमारी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंटीबायोटिक है, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ में लाई जाती है, जो कि नॉरफ्लॉक्स 400 के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस है। तो इसके अंदर आपको नॉरफ्लॉक्सासिन, लैक्टिक एसिड जैसे साल्ट मिल जाते हैं, जो कि आपके स्टमक के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। लेकिन ये एक तरह की एंटीबायोटिक है जो कि आपके यूटीआई इन्फेक्शन में, अगर आपको यूरिनरी में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया, आपकी किडनी में इन्फेक्शन है या आपको पेशाब में जलन होती है, तो उसमें इस टैबलेट का काफ़ी ज़्यादा यूज़ में लाया जाता है। और अगर आपके इंटेस्टाइन में इन्फेक्शन है तब भी इसका यूज़ काफ़ी ज़्यादा किया जा सकता है। और ये जो टैबलेट है ये आपके इंटेस्टाइन की मोटिलिटी को बढ़ा देती है, जिससे कि आपके इंटेस्टाइन का मूवमेंट है वो बढ़ जाता है। तो ये टैबलेट भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ में लाई जाती है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके कुछ साइड इफेक्ट के बारे में। अगर आप एंटीबायोटिक का यूज़ रेगुलर करते हैं या आप फर्स्ट टाइम करेंगे तो आपको इसके कुछ साइड इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि जो सबसे पहला साइड इफेक्ट है वो हमारा वॉमिटिंग का। आपको इसको लेने के बाद उल्टियाँ सी फील हो सकती हैं या आपको उल्टियाँ भी हो सकती हैं, जिसको हम नौशिया कहते हैं। अगर आपको उल्टी फील होती है तो उसको हम नौशिया बोलते हैं। अगर आपको उल्टियाँ हो जाती तो हम उसको वॉमिटिंग बोलते हैं। नेक्स्ट हमारा ब्लॉटिंग, आपको पेट फूलने जैसी कंडीशन हो सकती है। नेक्स्ट हमारा इंडाइजेशन, आपको इंडाइजेशन वाली दिक्कत हो सकती है, आपको डायरिया जैसी कंडीशन भी बन सकती है। लेकिन आपको ये सारे सीवियर जो साइड इफेक्ट वो नहीं है, ये आपको नॉर्मली किसी भी पेशेंट में मिल सकते हैं जब वो फर्स्ट टाइम एंटीबायोटिक का यूज़ करता है। नेक्स्ट हमारा एब्डोमिनल पेन, आपके पेट में दर्द जैसी कंडीशन हो सकती है। और नेक्स्ट हमारा लॉस ऑफ एपेटाइट, तो आपको यहाँ पर भूख लगने के कम चांसेस हो जाते हैं।
लेकिन ये कुछ टाइम बाद ऑटोमेटिकली ट्रीट हो जाते हैं, आपको इसमें घबराने की जरूरत नहीं है। अगर आपको कोई भी ज़्यादा सीवियर इन्फेक्शन हो रहा है और अगर आपको ये टैबलेट लेने के बाद कुछ ज़्यादा ही जो साइड इफेक्ट देखने को मिलता है तो उस कंडीशन में आपको तुरंत ही अपने डॉक्टर से मिलना चाहिए। लेकिन ये आपको सारी मेडिसिन है हमेशा डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही करनी चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे न्यू अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि मैं अगली वीडियो किस टॉपिक पर लाऊं ताकि आपको और नई जानकारी मिल सके।